Please subscribe, press the bell icon. Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको शोल्डर सिलाई से जोड़ने बताऊंगी। तो ये देखिए, यहाँ पर हम इन्हें सिलाई से जोड़ना सीखेंगे। ये हमारा बैक साइड का पार्ट है। ये बैक साइड के पार्ट में मैंने 85 फंदे डाले हुए हैं और ये बॉर्डर बनाया हुआ है। ये बॉर्डर आप देखना चाहते हैं, आई बटन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप इसे देख सकते हैं। और ये 85 फंदे इसकी तरह से बनाते हुए ये मैंने शोल्डर इस तरह से पहले तीन फंदे, फिर दो, फिर एक, इसके बाद ये सारे फंदे हमने इस तरह से बुन लिए हैं। अब ये सारे फंदे हमारे सिलाई में ही हैं। देखिए, हमने इसमें कोई भी गला नहीं घटाया है, इसी तरह से हमारा सिंपल है। और ये देखिए हमारे फ्रंट का पार्ट है। तो देखिए फ्रंट में मैंने दोनों पार्ट में तैतालीस तैतालीस फंदे डाले हुए हैं, यानी 43 फंदे डाले हुए हैं। और ये बॉर्डर बनाकर ये मैंने इस तरह से शोल्डर यहाँ पर लाके पहले हमने तीन फंदे, फिर दो फंदे, फिर एक फंदा इस तरह से घटाने के बाद मैंने, और नेक का जो मैंने घटाव दिया है वो मैंने पिछले वीडियो में बताया है। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आई बटन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप उसे देख सकते हैं। इस तरह से हमने ये फ्रंट के दोनों पार्ट कंप्लीट कर लिए हैं। और इसमें भी ये मैंने पॉकेट भी बनाए हुए हैं दोनों साइड में, तो इसका भी वीडियो मैंने बनाया हुआ है। अगर आप इसे देखना चाहते हैं तो आई बटन में इसका भी लिंक दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कोई भी डिजाइन नहीं बनाया है क्योंकि ये मल्टी कलर की वूल है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सिंपल सादे बनाए हुए हैं। अब हम आपको शोल्डर जोड़ के बताते हैं। तो यहाँ पर मैं एक पार्ट को हटा देती हूँ और इसे हम जोड़ना सीखेंगे। सिलाई से अगर आप ये जोड़ना चाहते हैं तो इसके लिए हमें डबल knitting वाली नीडल चाहिए होती हैं, जिस तरफ दोनों साइड में हमें बुनने के लिए मिलते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये हमारा फ्रंट का पार्ट है जो हम सीधे की साइड में पकड़े हुए हैं, तो इसे हम इस तरह से घुमा लेंगे और ये सीधे से सीधा पार्ट जोड़ेंगे। और देखिए यहाँ पर अगर आपका ये बुनाई वाला धागा इस साइड में है तो एक सिलाई बुनकर आप इस साइड में कर लीजिएगा, इस साइड में होना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए एक फंदा हम इससे लेंगे, इस सिलाई से जो बैक साइड का पार्ट है इससे लेंगे, और एक फंदा हम सीधी के साइड वाले पार्ट से लेंगे। फिर से एक फंदा इस साइड से, एक फंदा इस साइड से, एक फंदा इस साइड से लेंगे और एक फंदा इस साइड से, एक एक फंदा हम इस तरह से लेते हुए चलेंगे। तो इसी तरह से हम इन फंदों को एक फंदा इससे और एक फंदा दोनों सिलाई से एक एक फंदा लेते हुए इसे हम पलट लेते हैं इस सिलाई में। फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो सीधे सीधे फंदे थे ये मैंने एक फंदा इस सिलाई से, एक फंदा इस सिलाई से लेते हुए इसमें कर लिए हैं। अभी सेवन फंदे हमारे बटन पट्टी के हैं तो हम इन्हें यहीं पर छोड़ देंगे। अब यहाँ पर देखिए, अगर आप इन्हें दोनों सिलाई से इस सिलाई में नहीं करना चाहते हैं, इस तरह से भी आप उतार सकते हैं, लेकिन इसमें फंदे गिरने के ज्यादा चांसेस होते हैं। इसमें कोई भी फंदा गिरेगा नहीं और एक ही बार में हमारे फंदे बंद हो जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए इस साइड में लाएंगे और ये देखिए डबल knitting वाली नीडल्स है, इस साइड से हमने फंदे उतारे हैं और इस साइड से हम बुनना शुरू करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, धागा हमारा इस साइड में है और हम इनसे बुनना शुरू करेंगे। दो फंदे का एक फंदा करेंगे, एक फंदा इस साइड का, एक फंदा इस साइड का, दो फंदे का एक फंदा करेंगे, फिर से ये वाला फंदा हम इसमें ले लेंगे और यहाँ पर तीन फंदे का एक फंदा करेंगे। इस तरह से तीन फंदे का एक फंदा करेंगे, फिर से तीन फंदे का एक फंदा करेंगे। ये फंदे हमें नॉर्मल ही उतारने हैं, ज्यादा खींच कर नहीं उतारना है। यहाँ पर तीन फंदे का एक फंदा, आप इन्हें इस तरह से भी उतार सकते हैं। ये देखिए इस सिलाई में हमारा है तीन फंदे का एक फंदा करने के बाद जो एक फंदा आता है और फिर से यहाँ पर हम दो फंदे का एक फंदा करेंगे। इस तरह से दो फंदे का एक फंदा कर लेंगे इस तरह से। और ये वाला फंदा जो हमारा बैक साइड में है इसे हम इसके ऊपर से निकाल देंगे। इस तरह से भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं तीन फंदे का एक फंदा करते हुए चल रही हूँ। इस तरह से तीन फंदे का एक फंदा करते हुए ये फंदे हम बंद कर लेते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने शोल्डर के सभी फंदे बंद कर लिए हैं। ये एक फंदा बचा हुआ है, नेक के फंदे जो हम बंद करेंगे इसी में बंद कर लेंगे। इसी में मैं दो फंदे का एक फंदा कर लूंगी और शोल्डर जुड़कर हमारा इस तरह का दिखेगा।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम दो फंदे का एक फंदा कर लेंगे। ये हमारे सारे गले के फंदे हैं और यहाँ पर जो मैंने मार्क लगाया है ये अठारह फंदे हम छोड़ देंगे और यहाँ पर ये सारे फंदे हम दो फंदे का एक फंदा करते हुए चलेंगे। इस तरह से दो फंदे का एक फंदा। ये भी हमें नॉर्मल फंदे उतारने हैं, कोई भी फंदा टाइट करके नहीं उतारना है। तो हम इन्हें इस तरह से उतार लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये सारे फंदे हम इस तरह से उतारते हुए आ चुके हैं यहाँ से। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी हम सेकंड पार्ट जोड़ेंगे राइट साइड का। तो यहाँ पर देखिए ये वाली नीडल्स हमने लगाई थी, तो ये इस तरफ में है और ये हमारा धागा इस साइड में है। तो ये धागा तो हम दोनों साइड में है, तो इस साइड से भी उतार सकते हैं फंदे। तो हम इस तरह से पहले इन फंदों को हम इसमें उतार लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं सेवन फंदे ये जो मैंने बटन पट्टी के छोड़े हैं ये मैं इसमें उतार कर छोड़ दूंगी। ये देखिए इस तरह से उतार कर इस तरह से छोड़ देंगे। एक फंदा हम इससे लेंगे, इस सिलाई से जो बैक साइड का पार्ट है इससे लेंगे, और एक फंदा हम सीधी के साइड वाले पार्ट से लेंगे। फिर से एक फंदा इस साइड से, एक फंदा इस साइड से, एक फंदा इस साइड से लेंगे और एक फंदा इस साइड से। एक एक फंदा हम इस तरह से लेते हुए चलेंगे। दोनों सिलाई से एक एक फंदा लेते हुए इसे हम पलट लेते हैं इस सिलाई में। फिर मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरह से आपके फंदे आएंगे, ये देखिए, और इसी तरह से ये फंदे बंद हो जाएंगे। तीन फंदे का एक फंदा करते हुए ये सारे फंदे हम बंद कर लेते हैं। तीन फंदे का एक फंदा, इस तरह से तीन फंदे का एक फंदा।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने तीन फंदे का एक फंदा करते हुए ये सभी फंदे हमने बंद कर लिए हैं। फ्रेंड्स, ये हमने बंद करके अब यहाँ पर हम इसमें ये धागा निकाल कर नॉट लगा देंगे और यहाँ पर देख सकते हैं आप इस तरह से हमारे शोल्डर जुड़कर कंप्लीट हो जाएगा। और इस धागे को कट करके हम यहीं पर पक्का कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आप ये देख सकते हैं ये हमारे शोल्डर बनकर दोनों साइड के कंप्लीट हो चुके हैं। और ये बटन पट्टी वाले फंदे जो हैं वो हम इस तरह से अब इस साइड से हम बुनना शुरू करें। यहाँ पर हम उल्टी साइड की सिलाई बुनने वाले हैं। तो जो भी आप जिस तरह का आप बॉर्डर बना रहे हैं उसी तरह का बनाइएगा। और एक फंदा देखिए यहाँ से इस तरह से देखेंगे और ये वाला फंदा हम एक फंदा यहाँ से बना लेंगे इस तरह से। एक फंदा हमने उठा लिया। अब यहाँ पर देखिए इस तरह से घुमाएंगे, देखिए दो फंदे का हम एक फंदा करेंगे इस तरह से और ये सारे फंदे हम इस तरह से बुन लेंगे। इससे क्या होगा कि हमें कोई भी पट्टी अलग से नहीं बुननी पड़ेगी और ये पट्टी हमारी इसी में बुनती हुई चलेगी। अब यहाँ पर देखिए कोई भी सिलाई लगाने का झंझट नहीं है। तो ये वाली हम सिलाई इस तरह से बुनते हुए चलेंगे। और जब ये उल्टी सिलाई यानी राइट साइड की हम ये जो हमारा ये राइट साइड में है इस तरह की हम सिलाई बुनते हुए आए तो अब यहाँ पर हम फिर से फंदा बना लेंगे एक इस तरह से ये धागा घुमाएंगे और यहाँ पर एक फंदा बना लेंगे इस तरह से एक फंदा बना लेंगे ये। और ये उल्टी सिलाई को हम इस तरह से घुमा लेंगे, उल्टी सिलाई बुनेंगे। तब हम इस जो बनाया हुआ फंदा है और एक इस फंदे को दो फंदे का एक बटन पट्टी का फंदा लेंगे और एक ये फंदा जो बनाया हुआ है इन दो फंदे का एक फंदा करते हुए ये पूरी सिलाई में बुन लेनी है इस तरह से। और फिर हम इस तरह से आएंगे, ये वाली सिलाई बुनेंगे पलटकर इस तरह से ये फंदे हम बुन लेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पर आएंगे, ये धागा घुमा लेंगे और एक फंदा इस तरह से बना लेंगे। इस तरह से एक फंदा बना लिया। अब ये वाले फंदे फिर से हम पलट कर बुनेंगे। तो यहाँ पर देखिए दो फंदे बनाया हुआ फंदा और एक बटन का पट्टी का फंदा। यहाँ पर हमारे फंदे बढ़ेंगे नहीं, दो फंदे का एक फंदा कर लेते हैं। जो फंदा हम बढ़ाते हैं वही फंदा हम दो का एक कर लेते हैं। बाकी के फंदे हम इस तरह से बुनेंगे। फिर से पलट कर हम ये वाली सिलाई बुनेंगे और इसी सिलाई में जाते हुए हम एक फंदा उठा लेंगे और उल्टी सिलाई में फंदा दो का एक कर लेंगे। इसी तरह से हम पूरी बटन पट्टी को लास्ट तक बनाकर आते हैं।
देखिए इस तरह से। अब यहाँ पर हम एक फंदा बना लेंगे फिर से। देखिए एक फंदा मैंने यहाँ पर बीच में छोड़ दिया है, ये वाला छोड़ देंगे और इसके आगे का ये वाला फंदा उठा लेंगे। ये घुमाव में है इसलिए हम एक इस तरह से फंदा छोड़ देंगे। ये देखिए इस तरह से हम एक फंदा बना लेंगे और ये फंदे हम घुमाकर बुन लेंगे। देखिए इस तरह से दो फंदे का एक फंदा करेंगे, इस तरह से दो फंदे का एक फंदा कर लेंगे और ये फंदे हम इस तरह से बुन लेंगे। इसी तरह से हमें पूरी पट्टी को बनाकर कंप्लीट कर लेना है। एक फंदा हम साइड में उठाते जाएंगे और उसे हम दो का एक करते जाएंगे रॉन्ग साइड की सिलाई में। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मैंने फंदे उठाए हुए हैं, तो आप इसी तरह से देख सकते हैं कोई भी सिलाई लगने का निशान नहीं आएगा।
तो देखिए फ्रेंड्स इसी तरह से जैसे मैंने बताया एक फंदा हम उठाते हुए और ये यहाँ से देखिए यहाँ से हम ये इस तरह से बैक साइड में पूरा बुनते हुए आ चुके हैं। अब यहाँ पर देखिए ये देखिए यहाँ पर हम आ चुके हैं और ये इतना गैप अभी है यहाँ पर, तो इसे हम पहले अब बुनेंगे। देखिए किस तरह से
ये वाला फंदा हम इस तरह से उतारेंगे, इस साइड से धागा घुमाएंगे और ये फंदे हम इस तरह से बुन लेंगे। देखिए इसमें कोई भी हमें सिलाई नहीं लगानी पड़ी है और आराम से हमारा बैक गला भी बन चुका है। देखिए ये फंदा हमने बुन लिया। अब यहाँ पर फिर से धागा घुमाएंगे जैसे हम पूरे में करते आए हैं, और यहाँ पर देखिए ये लास्ट में है तो यहाँ पर हम एक फंदा उठा लेंगे। इस तरह से एक फंदा हमने उठा लिया। सॉरी यहाँ पर गैप हो रहा है, इस तरह से थोड़ा आगे से ले लेंगे। ये इस तरह से हम एक फंदा यहाँ पर बना लेंगे और इस तरह से पलट कर दो फंदे का एक फंदा कर लेंगे। इस तरह से दो फंदे का एक फंदा करेंगे और ये सभी फंदे हम बुन लेंगे इस तरह से। अब यहाँ पर देखिए ये नेक के हम किनारी साइड में है और हमें गांठ हमें इस तरफ लगानी है। यहाँ पर यहाँ लगाएंगे तो गंदा लगेगा, तो यहाँ पर देखिए इस तरह से देखिए एक फंदा हम इस सिलाई से लेंगे और एक फंदा मैं इस सिलाई से ले लेती हूँ। फिर से एक फंदा इस सिलाई से लेंगे, एक फंदा ये लेंगे, एक फंदा ये, एक एक फंदा दोनों सिलाई से लेंगे। जिस तरह से हमने शोल्डर क्लोज किए थे उसी तरह से करेंगे। यहाँ पर आने के बाद यहाँ से हम एक फंदा बना लेंगे। तो देखिए ये हम बैक साइड से इस तरह से घुमा लेंगे। ये देखिए दोनों साइड से हमारे इस तरह से फंदे दिख रहे हैं। अब हम इस साइड से हम इन्हें बंद करना शुरू करेंगे। दो फंदे का एक फंदा, फिर से ये लाएंगे। अब यहाँ पर तीन फंदे का एक फंदा बनाएंगे, तीन फंदे का एक फंदा, थ्री फंदे का एक फंदा करेंगे, फिर से फंदा इस सिलाई में ले लेंगे, तीन फंदे का एक फंदा करते हुए ये सभी फंदे हम बंद कर लेते हैं। देखिए इस तरह से हमारे सभी फंदे बंद हो चुके हैं। ये देखिए यहाँ पर, और हमने कोई भी सिलाई नहीं लगाई है। अब यहाँ पर ये गैप है तो यहाँ से हम एक फंदा इस तरह से ले लेंगे, यहाँ से एक फंदा ले लेंगे और ये वाला फंदा एक ले लेंगे। दो फंदों को हम इस तरह से ले लेंगे और इस फंदे को भी इसमें ले लेंगे और दो फंदे का एक, सॉरी इन तीनों फंदों का एक फंदा बना लेंगे इस तरह से। ये देखिए बहुत ही अच्छे से बंद हो चुका है और आप यहाँ पर देखेंगे कोई भी गैप नहीं होगा, कोई भी होल नहीं होगा यहाँ पर। और इस तरह से आप नॉट लगा लीजिए। अगर यहाँ पर हम नॉट लगाते तो थोड़ा गंदा लगता है क्योंकि ये थोड़ा बहुत तो धागा रह जाता है। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर कोई भी गैप नहीं है। देखिए नेक की पट्टी, ये बटन पट्टी जो है वो हमारी इस तरह से जुड़ चुकी है। अब यहाँ पर हम इसे पक्का कर लेंगे और कट कर लेंगे। और देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमारा नेक बनकर कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड दोस्तों में शेयर कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।